तो नमस्ते दोस्तों, मेरा नाम है अभिषेक रोशन, स्वागत करता हूं मेरे चैनल the wheel drive पर। तो आज आपके सामने अगेन है piaggio का एक ऑटो। तो आप सोच रहे होंगे मैंने piaggio का ऑटो तो शो कर दिया था, अगेन मैंने क्यों लाया हूँ। तो ये है उन भाई बंधु के लिए जो मैं, जैसा कि मैंने सीएनजी का रिव्यू कंप्लीटली बनाया हुआ था, आपको अगर नहीं देखे होंगे तो आपको आई बटन में लिंक मिल रहा होगा, आप जाकर देख सकते हैं। तो उसमें बहुत सारे फंक्शंस तो थे, बहुत माइलेज एफिशिएंट था, लेकिन कुछ हमारे भाई बंधु उसमें इंक्वायरी ऐसा आया कि वो उनके जो लोकेलिटी में है वहाँ पर सीएनजी का फ्यूल टैंक नहीं है, सीएनजी का स्टेशन नहीं है, तो उनको ये भराने में दिक्कत हो रहा था। तो वो चाह रहे थे कि एक डीजल का प्रॉपर रिव्यू हो जाए, डीजल का प्रॉपर स्पेसिफिकेशन हो जाए, ताकि उनको ज़्यादा अच्छा रहे समझने में कि सीएनजी लिया जाए या फिर डीजल लिया जाए। तो सबसे पहले हम लोग स्टार्ट करते हैं आज का ये वीडियो। ये आज का वीडियो होने वाला है प्रॉपर डीजल मॉडल के ऊपर। तो इसका नाम है Piaggio ऑटो डीएक्स। तो इस पर हम लोग क्या क्या ऑफर करती है कंपनी और सीएनजी पर क्या ऑफर करती है, उस पर आज डिस्कशन होने वाला है। तो सीएनजी आपको सबसे पहले देखने के लिए मिल गया होगा कि क्या क्या ऑफर करती है। तो सीएनजी अगर आप वीडियो नहीं देखेंगे तो आई बटन में लिंक है, आप जाकर देख सकते हैं। और इसमें और भी कुछ कुछ फंक्शंस ऐसे हैं, बहुत ज़्यादा पावर ये देती है सीएनजी के कंपेरिजन में, तो उसको हम लोग डिस्कस कर रहे थे। सबसे पहले आप जान लीजिए इसका इंजन कैपेसिटी। तो छः सौ सीसी का आपको इंजन कैपेसिटी दिया जाता है, जो टेन पॉइंट सिक्स पी एस का पावर और एटीन पॉइंट सेवन एन एम का टॉर्क प्रोड्यूस करती है। तो पावर और टॉर्क वाइज तो बहुत बेहतरीन है। और सीटिंग कैपेसिटी आपको देखने के लिए मिलेगा ड्राइवर प्लस थ्री। तो अभी, अभी आपके नज़र में चल रहा होगा कि ये कैपेसिटी तो बहुत ज़्यादा देखने के लिए मिल रहा है। तो ये आपको सबसे पहले क्लियर आउट कर देते हैं कि ये हमारे झारखंड पलामू में ये बॉडी फ्रेम कंपनी डीलरशिप के द्वारा बनाई जाती है और आपको प्रोवाइड किया जाता है। अगर आप कहीं और से बिलोंग करते होंगे, स्टेट आपका कहीं दूसरा होगा, तो हो सकता है आपके पास ये वाला बॉडी फ्रेम देखने के लिए ना मिले, नॉर्मल बॉडी फ्रेम मिले जिसमें driver capacity, driver plus three passengers का कैपेसिटी इसका लीगली दिया जाता है। कुछ कुछ जगह ये भी रहता है कि थ्री यहाँ पर हो जाएगा, टू फेसिंग साइड में रहते हैं, तो ड्राइवर प्लस फाइव का भी कैपेसिटी आपको इसमें अवेलेबल कर कर मिलता है। तो डीजल इंजन में आपको सबसे गजब का क्या चीज़ मिल रहा है अभी इसमें, ये पहली ऐसी ऑटो कंपनी है जो zero emission non polluting auto बनाती है, जो डीजल में भी अवेलेबल किया जाता है। तो वो कैसे होता है, तो यहाँ पर आपको पीछे साइड में इस जगह आपको दिया जाता है कूलेंट टाइप का समथिंग भरने के लिए, पानी कह सकते हैं एक तरह से, ताकि इसका इंजन बहुत ही क्लीन रहे, बहुत ही कोई इमिशन, इमिशन आउट ना करे। और इसमें आपको एक अंदर में दिया जाता है डिस्प्ले किट, आपको दिखाते हैं कि कैसे कैसे इंटीरियर वाइज आपको दिया जाता है। तो फ्रंट से आप लुक देख लीजिए, हेडलाइट सेटअप किस टाइप से दिया जाता है, इंडिकेटर्स दिए जाते हैं इस जगह। बहुत ही बेसिक स्ट्रक्चर है, लेकिन कंपनी डीलरशिप जो, जो इसको मॉडिफाई करा रही है, तो मॉडिफिकेशन का भी दाम कुछ ना कुछ आपको पे करना होगा। प्राइसिंग के बाद हम लोग वीडियो के एट the and करने वाले हैं। हम लोग गाड़ी के अंदर में एंटर कर गए तो आपको जैसे कि मैंने बताया था कि डिस्प्ले यूनिट आपको एक देखने के लिए मिलता है। तो इसमें डिस्प्ले यूनिट सबसे पहले आप देख लीजिए किस चीज़ का डिस्प्ले होगा, तो वो आप कहाँ पर पानी भरा जाता है उस चीज़ का डिस्प्ले आपको यहाँ पर दिया जाता है सेंटर में, जहाँ पर ड्राइवर बैठ रहे हैं। तो इस जगह पर आप देख सकते हैं डिस्टेंस आपको सारा चीज़ दिखाया कितना इस पर डिस्प्ले का अभी मार्किंग चल रहा है, इतना अभी पानी बाकी है, और डिस्टेंस कितना किलोमीटर ये गाड़ी चलेगी वो आपको दिखा रहा है इस जगह। तो वो सारा डिस्प्ले आपको यहाँ पर दिखेगा कि कितना किलोमीटर और ये चलेगी। अगर ये जैसे किलोमीटर ख़त्म होता है तो आपको रिफिल ज़रूर एक बार कराना होगा। बाकी इसके स्पीडोमीटर वगैरह दिए गए हैं, इसके फ्यूल गेज वगैरह दिए गए हैं, और बाकी जो रहता है नॉर्मल नॉर्मल चीज़, वही चीज़ इसमें भी आपको देखने के लिए मिलता है। एक चार एक फ्रंट गियर आपको ऊपर में मिलेगा, बाकी चार आपको नीचे देखने के लिए मिलता है। यानी कि टोटल आपको चार गियर ऑप्शन देखने के लिए मिलेगा। रिवर्स के लिए यहाँ पर से ऑप्शन दिया गया है, डीसी करंट आपको यहाँ मिलता है और यहाँ पर स्टॉप का बटन दिया जाता है। तो ये बहुत ही बेसिक सा फंक्शन है। यहाँ पर एक छोटा सा स्टोरेज दिया जाता है, जैसे कि अगर आप कीस से चाहें तो इसको आप ओपन कर सकते हैं। तो कुछ इस टाइप का आपको स्टोरेज बॉक्स दिया जाता है इस जगह पे। तो स्टोरेज बॉक्स में आप पैसा वगैरह रख सकते हैं या फिर कोई भी मैंडेटरी चीज़ जो भी आप चाहें वो रख सकते हैं। तो बहुत ही बेसिक बेसिक सा चीज़ है, ऑटो है तो उतना कुछ खास स्पेसिफिकेशन फीचर तो नहीं मिलेगा, बट यही है कि अब आपको यहाँ पर स्पीकर के लिए एक मुझे लगता है कि एडिशनल चीज़ इसमें ऐड ऑन कर दिया गया है, कुछ स्पेसी चीज़ टाइप का दिख रहा है यहाँ पर दिया जाता है। इसमें एक और चीज़ है कि चार्जर आपको यहाँ पर दिया जाता है, तो आप देख सकते हैं यहाँ से चार्ज वगैरह अगर आप मोबाइल करना चाहते हैं तो कर सकते हैं। अब आपको दिखाते हैं कि अगर डीजल है तो आपको आवाज़ कैसा करती है ऑटो, तो आपको स्टार्ट कर कर दिखा देते हैं। तो आप देख लिए होंगे किस टाइप का आवाज़ करता है ये, यानी कि पहले की जो डीजल आया करती थी वो बहुत ही ज़्यादा नॉइजी हुआ करता था, लेकिन अब का जो डीजल है बहुत ही कम नॉइज़, बहुत ही यानी कि एक तरह से कह सकते हैं सीएनजी टाइप का मटेरियल दिया गया। फुल एक्सेलेटर लेने के बाद भी ये बहुत ही कम नॉइज़ करता है और इसमें आपको हाइड्रोलिक सस्पेंशन भी दिया जाता है ताकि आपकी गाड़ी थोड़ा शॉक एब्जॉर्बर टाइप का वर्क करे। उतना तो आपको कंफर्टेबल नहीं मिलेगा, ऑटो है तो ऑटो जैसा ही रहेगा, बट कहीं ना कहीं आपको शॉक एब्जॉर्बर टाइप का थिंग दिया जाता है। इसमें आपको एडिशनल स्टेपनी इस जगह दिए जाते हैं, आप देख सकते हैं, आपको दिख रहा होगा इस जगह आपको एडिशनल स्टेपनी ऑफर किया जाता है। सीटिंग कैपेसिटी आप देख सकते हैं, यहाँ पर कितना लोग बैठ सकते हैं, वहाँ पर कितना लोग बैठ सकते हैं, आपके ऊपर है जितना लोग को बैठा सके। लेकिन क्लेम्ड माइलेज कितना देती है कंपनी, वो केवल और केवल जितना कंपनी बोलती है कि जितना लोग को बैठाना उस पर क्लेम करती है। अगर आप ज़्यादा को बैठाइएगा तो माइलेज कहीं ऊपर या कम हो सकता है। सर्विस के बारे में बात करें तो सर्विस का अगर आपको वीडियो देखना होगा तो आई बटन में लिंक मिल रहा होगा, आप जाकर देख सकते हैं कि क्या क्या आपको सर्विस इसमें दिया जाता है। प्रॉपर एक्सप्लेन किया हुआ है कि कैसे कैसे सर्विस कराना है, कैसे आपका माइलेज सही हो सकता है और कैसे आपका इंजन और गाड़ी सही चल सकता है, कभी आपको प्रॉब्लम देखने के लिए नहीं मिलेगा। चलिए चलते हैं हम लोग एट the and इसका प्राइसिंग के बारे में डिस्कस करते हैं। तो गाड़ी का प्रॉपर आप देख लिए होंगे क्या है क्या नहीं है, प्राइस के साथ हम लोग डिस्कस कर लेते हैं। तो अप्रॉक्स साढ़े तीन लाख के आसपास में, यानी कि तीन लाख पचास हज़ार, तीन लाख साठ हज़ार के आसपास में आपको ये पड़ने वाली है। तो ये प्राइस डिफर कर सकता है आपके स्टेट के अकॉर्डिंग। तो अगर आप झारखंड यानी कि पलामू रीजन के अगल बगल के बिलोंग करते होंगे, अगर आप पलामू रीजन के अगल बगल के होंगे तो आपको ये गाड़ी का प्राइस ये पड़ने वाला है। अगर आप कहीं और से होंगे यानी कि झारखंड के बाहर से होंगे तो आपके स्टेट के अकॉर्डिंग प्राइस अलग हो सकता है। एक शोरूम एक हो सकता है एक शोरूम में कोई डिफरेंस देखने के लिए नहीं मिलेगा ऑल ओवर इंडिया, तो एक शोरूम प्राइस जो अभी चल रहा होगा आपको नीचे देखने के लिए मिल रहा होगा। बाकी ऑन रोड प्राइस आपको अगर पता करना होगा तो आप हमें कॉल भी कर सकते हैं, या फिर आपको इंटरनेट पर सारी चीज़ें अवेलेबल की जाती है, आप वहाँ पर देख सकते हैं। या फिर अगर आपके अगल बगल में जो भी piaggio शोरूम होगा वहाँ पर जाके इस वीडियो के बारे में दिखाइएगा या फिर ऑटो के बारे में बताइएगा, तो आपको वो बता देंगे क्या अभी प्राइस पड़ने वाला है, किस ऑफर ऑफर वगैरह जो भी रहेगा उस टाइम का वो आपको बता देंगे। लेकिन यही अभी का वीडियो आप छः महीना बाद देख रहे होंगे, अभी जुलाई में शूट हो रहा है, तो दिसंबर में अगर आप देख रहे होंगे तो उस समय कहीं ना कहीं प्राइस में हाइक जरूर आपको देखने के लिए मिलेगा। तो ये था प्रॉपर स्पेसिफिकेशन। अगर आप चाहते हैं इस टाइप का ऑटो अपना बनाना, आप अपने लोकल एरियाज़ में लेकर चलना चाहते हैं, डीजल ऑटो ही चाहते हैं, तो आपके लिए Piaggio ऑटो डी एक्स इसका नाम है। आप इसको अपने पास ले जा सकते हैं और आराम से अपने रीजन में इसको चला सकते हैं, कमाई के ज़रिया भी बना सकते हैं। अब माइलेज आप सोच रहे होंगे माइलेज कितना देता है, तो 30 किलोमीटर पर लीटर का ये माइलेज कंपनी क्लेम करती है, तो 25 के आसपास तो कैसे भी देने वाली है। यहीं सीएनजी के साथ बात करें तो सीएनजी का माइलेज आपको 40 से 45 के बीच में डिफर करने वाला है। तो माइलेज के मामले में अगर बात करिएगा तो सीएनजी बहुत ही वर्थ रहेगा, लेकिन अगर आपके घर के अगल बगल, आपके रीजन के अगल बगल कोई सीएनजी स्टेशन नहीं है तो आपको डीजल की तरफ ही जाना पड़ेगा, तो आपको माइलेज में कहीं ना कहीं कॉम्प्रोमाइज़ करना पड़ेगा। लेकिन कमाई के व्यू से देखा जाए तो अगर सीएनजी स्टेशन है तो आप सीएनजी जरूर एक बार देख लीजिएगा। अगर आप नहीं देखे होंगे तो अगेन बोल रहा हूँ कि आपको आई बटन में लिंक मिल रहा होगा, आप जाकर देख लीजिएगा। तो यही था आज का वीडियो, आपको कैसा लगा कमेंट में जरूर बताएं। Till then thank you so much, Abhishek Roshan signing out, जय हिंद।
Finding life along the way, melodies we haven't played. No, I don't want no rest. Echoing around these walls, fighting to create a song. I don't wanna miss a beat.